तो हाँ भाई, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं पबजी की। नहीं नहीं, पबजी की बात कोई नहीं करेगा बिकॉज यार ऐसे अब पबजी आपके और हमारे बीच में नहीं रहा है और जब कोई पबजी की बात करता है ना तो
बहुत तकलीफ़ होती है।
यस यही होती है। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं ऐसे टॉप फाइव स्मार्टफोन की जो आपने मुझसे पूछे ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ में बाय करने लायक हैं। उन स्मार्टफोन की यहाँ पर मैं इनकी खासियत बताऊंगा, इनकी कमियाँ बताऊंगा, क्योंकि खासियत के साथ कुछ ना कुछ कमी होती है फ़ोन के अंदर और वो आपको जान लेनी चाहिए किसी भी फ़ोन को बाय करने से पहले। तो यहाँ पर वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं और वीडियो स्टार्ट करने से पहले एम करते हैं इस वीडियो पर सिक्स थाउजेंड लाइक्स का, मुझे पता है तुम लोग कंप्लीट कर दोगे। और कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपको कौन सा फोन ज़्यादा अच्छा लगा और यहाँ पर मैंने कोई रैंकिंग नहीं करी है। और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को कर देना प्रेस। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला फोन जो आपके भाई ने रखा है वो है motorola one fusion plus और फिर से कहूँगा मैंने यहाँ पर कोई रैंकिंग नहीं करी है। इस स्मार्टफोन को मैंने काफ़ी यूज़ करा है और मैं एक चीज़ कह सकता हूँ कि इसकी डिस्प्ले काफ़ी अमेजिंग है। व्यूइंग एंगल्स में हल्का सा येलो टिंट आता है जब आप इसे हल्का सा टिल्ट करते हैं, पर इतना बड़ा कोई इशू नहीं है। ऑल ओवर यहाँ पर जो मैंने इसका I P S L C D panel use करा, इसे मैं सेकंड नंबर पर रखना चाहूँगा बिकॉज यहाँ पर फर्स्ट नंबर पर पोको का I P S L C D panel आता है इस प्राइस ब्रैकेट के अंदर। बाकी दूसरे नंबर पर मैं motorola one fusion plus का रखना चाहूँगा। यहाँ पर काफ़ी अच्छी क्लैरिटी देखने के लिए मिलती है आपको और जब आप कोई कंटेंट वॉच करेंगे तो यहाँ पर आपको एच डी आर टेन का भी सपोर्ट देखने के लिए मिलता है। वाइड वाइन एल वन सर्टिफाइड आपको डिस्प्ले देखने के लिए मिलती है। बट यहाँ पर मुझे ऑल ओवर जो इस फोन के अंदर थोड़ी सी कमी लगी वो है इसकी प्लास्टिक बैक। यहाँ पर थोड़ी चीप काइंड ऑफ प्लास्टिक है, ये फोन थोड़ा सा मोटा है लेकिन वेट डिस्ट्रीब्यूशन काफ़ी अच्छा करा हुआ है इस फोन के अंदर। और यहाँ पर आपको जो कैमरास दिए गए हैं इसमें नेचुरल टोन देखने के लिए मिलती है काफ़ी हद तक। हल्की सी डायनेमिक रेंज कम लगी थी बट आप जी कैम वगैरह को यूज़ करके इस चीज़ को भी इंप्रूव कर सकते हैं। यहाँ पर आपको 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है। फ्रंट में आपको 16 मेगापिक्सल का पॉपअप कैमरा सेंसर देखने के लिए मिलता है। स्नैपड्रैगन 730G है जिसके साथ आप खेल सकते हैं अद्भुत गेम। यहाँ पर हम पबजी का नाम नहीं लेंगे वरना फिर से आपके भाई को तकलीफ होगी। तो यहाँ पर ये पहले नंबर पर फ़ोन है और इसका प्राइस जो है six one twenty eight G B का, क्योंकि यहाँ पर एक ही वेरियंट निकाला था इसका मोटोरोला वालों ने। तो यहाँ पर इसका प्राइस है सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ अभी फ्लिपकार्ट पर। तो अगर आप इसे बाय करना चाहते हैं और आप फुलफिल करता है आपकी नीड को, क्योंकि यहाँ पर आपको फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी भी मिल जाती है और इसका जो बैटरी बैकअप है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। तो बैटरी बैकअप के मामले में अच्छा है फ़ोन, पावर के मामले में अच्छा है, कैमरास के मामले में एवरेज कहूँगा और यहाँ पर बिल्ड के मामले में भी एवरेज है। तो अगर आपकी मीडिया कंजप्शन ज़्यादा है तो मोटोरोला की तरफ आप जा सकते हैं। अब बढ़े यहाँ पर नेक्स्ट स्मार्टफोन की तरफ। तो यहाँ पर आपके भाई ने रखा है poco m2 pro और एक है redmi note 9 Pro भी बोल सकते हैं हम इसे, बिकॉज यहाँ पर दोनों स्मार्टफोन जो है वो सेम है। यहाँ पर आपको चार्जिंग का फर्क देखने के लिए मिलता है बस। तो यहाँ पर आपको I P S L C D panel दिया गया है छेद के साथ और ये सिक्सटी हर्ट्ज पैनल ही है, बट यहाँ पर क्लियरिटी काफ़ी अमेजिंग है इस फोन की। हल्के फुल्के ना I P S panel के साथ कोई भी फ़ोन हो, यहाँ पर आपको स्क्रीन ब्लीडिंग का इशू देखने के लिए मिल ही जाता है। तो ये इतना बड़ा कोई इशू नहीं है, बट यहाँ पर डिस्प्ले की क्वालिटी ऑल ओवर काफ़ी अमेजिंग है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन देखने के लिए मिलती है फ्रंट और बैक में। यहाँ पर आपको फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी देखने के लिए मिल जाता है और फास्ट चार्जिंग भी मिलती है आपको थर्टी थ्री वॉट की।
तो यहाँ पर एक तो ये चार्ज जल्दी हो जाता है और बैटरी बैकअप भी आपको काफ़ी अमेजिंग देखने के लिए मिलता है और 60 हर्ट्स है तो जिसकी वजह से यहाँ पर आपको बैटरी बैकअप एक तरीके से अच्छा ही मिलता है। बिकॉज अगर आप 120 हर्ट्स में यूज़ करेंगे फ़ोन को तो आपको बैटरी बैकअप और कमज़ोर देखने के लिए मिलेगा। तो एक चीज़ अच्छी है, जिन लोगों की मीडिया कंजप्शन ज़्यादा है, जिन लोगों को ऐसे पावरफुल फ़ोन चाहिए, बिल्ड अच्छी चाहिए, तो यहाँ पर आप इस फ़ोन की तरफ जा सकते हैं। इसके कैमराज भी one of the best camera है। यहाँ पर आपको 48 मेगापिक्सल का जो क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है ना, यहाँ पर ऐसा नहीं है कि इन्होंने नंबर में खेलने की कोशिश करी है, लाइक काफ़ी कंपनियाँ 64 मेगापिक्सल कैमरा सेंसर देकर भी क्लियरिटी नहीं दे पाती। यहाँ पर 48 मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर है, उसके बाद भी क्लियरिटी काफ़ी अमेजिंग है, कलर्स काफ़ी अच्छे शो होते हैं यहाँ पर। तो आप इस फोन की तरफ जा सकते हैं। कैमराज में अच्छा है फ़ोन, बिल्ड में अच्छा है, यहाँ पर क्वालिटी अच्छी है इस फोन की, और इसमें पोको लॉन्चर भी मिलता है बिकॉज ये पोको का बच्चा है। बाकी आप redmi note 9 pro की तरफ भी जा सकते हैं, दोनों में से कोई भी फ़ोन मिले उसकी तरफ चले जाइए। यहाँ पर आपको हैप्टिक मोटर भी दी गई है इस फोन के अंदर, जो कि मेरे को एक तरीके से एवरेज लगती है, इतनी खास नहीं है, लेकिन ये वाला पॉइंट मेंशन करने वाला था तो आपके भाई ने मेंशन कर दिया। बाकी ऐड तो पोको में नहीं मिलते, रेडमी में मिलते हैं, तो ये बात देख लेना। अब बढ़ते हैं यहाँ पर नेक्स्ट स्मार्टफोन की तरफ। तो नेक्स्ट आपके भाई ने रखा है सैमसंग की तरफ से आने वाला samsung m31s। जिन लोगों को ना यहाँ पर ऐसे सिक्योरिटी चाहिए नॉक्स की, तो वो इस फोन की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो सिक्योरिटी यूज करी गई है वो डेडिकेटेड हार्डवेयर यूज करा गया है सैमसंग की तरफ से नॉक्स का, जो कि मैलिशियस ऐप को बैकग्राउंड में किल कर देता है। तो आप इस स्मार्टफोन की तरफ जा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको कोई नॉक्स रिलेटेड फीचर देखने के लिए नहीं मिलता सैमसंग हेल्थ के अलावा। बाकी यहाँ पर जितने भी फीचर्स हैं वो नॉर्मली वर्क करते हैं, बट काम क्या है नॉक्स का कि वो बैकग्राउंड में मैलिशियस ऐप को किल कर देता है। बाकी इस स्मार्टफोन की बात करें तो सुपर एमोलेड पैनल जो दिया गया है एच डी आर टेन को सपोर्ट करता है और इसके व्यूइंग एंगल्स अमेजिंग है। इसका जो प्राइस है वो साढ़े उन्नीस हज़ार रुपये, जिसे हम नाइनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड भी बोलते हैं इंग्लिश में। तो यहाँ पर आप इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले को देखें और प्राइस को देखें तो काफ़ी अमेजिंग है, क्योंकि डिस्प्ले इसकी काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है। आउटडोर में भी ले जाएंगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, आपको ईजिली टेक्स्ट विजिबल होने वाले हैं। बट यहाँ पर एक कमी लगी कि कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन है। बैक में आपको प्लास्टिक मिलती है, लेकिन लास्ट टाइम से इन्होंने इंप्रूव कर दी थी प्लास्टिक, तो यहाँ पर इतनी बड़ा कोई इशू है नहीं। और यहाँ पर आप स्क्रीन गार्ड वगैरह तो लगाकर रखने वाले हैं, तो आपको स्क्रैच भी इतनी नहीं मिलने वाली। बाकी मैं बता दूं इसमें जो कैमरास दिए गए हैं one of the best camera है। फ्रंट 32 मेगापिक्सल का कैमरा है, आप यहाँ पर क्लियरिटी देख सकते हैं। तो यहाँ पर मेरे को इसका जो कैमराज हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगे और बैक कैमराज की भी आप क्लियरिटी देख सकते हैं। 64 मेगापिक्सल का मेन है, 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, फिर 5 5 मेगापिक्सल के मैक्रो और डेप्थ। और सब कंपनियां दो दो मेगापिक्सल के देते हैं, सैमसंग ने यहाँ पर 5 5 मेगापिक्सल के दिए हैं, जो कि एक्चुअल में यूजफुल हैं। जो दो दो मेगापिक्सल के होते हैं वो यूजलेस होते हैं, और ये बात मैं काफ़ी बार बता चुका हूँ आप लोगों को। अगर आपको इसकी वीडियो देखनी है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, मैंने एक्सप्लेन करा हुआ है अच्छी तरीके से, तो जाकर जरूर देखना उस वीडियो को। अभी यहाँ पर बात करें इसके अंदर सिक्स थाउजेंड एम एच का बैटरा है, मतलब आप घर की लाइट वगैरह जला सकते हैं, और ट्वेंटी फाइव वोल्ट की फास्ट चार्जिंग मिलती है। इस फोन का बैटरी बैकअप काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है, मैंने इस फोन को डे टू डे लाइफ में यूज़ करा हुआ है, तो यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग बैटरी बैकअप प्रोवाइड कराता है। और ऊपर से इसमें जो स्पीकर है उसकी भी साउंड क्वालिटी काफ़ी अमेजिंग मिलती है, नेटवर्क भी अच्छे देखने के लिए मिलते हैं इस फोन के अंदर। अब यहाँ पर प्रोसेसर की बात करें तो एक्सिनोस नाइन सिक्स वन वन मिलता है। अगर आप इसे डे टू डे लाइफ में भी फ़ोन को यूज़ करेंगे तो आपको थ्रोटलिंग देखने के लिए मिल जाएगी ईजिली। ये फ़ोन हीट नहीं होता, लेकिन इसका सीपीयू ज़्यादा हीट होता है। नॉर्मल भी 48 टू 50 डिग्री सेल्सियस रहता ही है वो। और जब आप कोई हैवी टास्क करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि कोशिश ही कहूँगा क्योंकि अच्छी तरीके से नहीं होता इसके अंदर कोई हैवी टास्क। जिस टाइम पर पबजी था किसी ज़माने में, उस टाइम पर पबजी शुरुआत में तो अच्छा चल जाता था, लेकिन उसके बाद थ्रोटलिंग चालू हो जाती मतलब फ्रेम ड्रॉप्स वगैरह स्टार्ट हो जाते थे। तो यहाँ पर इस फोन के अंदर आप हैवी टास्क नहीं कर सकते, तो हैवी टास्क के लिए ये फ़ोन नहीं है। अदरवाइज अगर आपकी नीड है कैमराज की, डिस्प्ले की, तो आप इस फोन की तरफ जा सकते हो। सिक्योरिटी भी मिलती है आपको इस फोन के साथ। अब बढ़ते हैं यहाँ पर नेक्स्ट स्मार्टफोन की तरफ। तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलता है पोको x2। और पोको x2 यार एक जाना माना फोन है, 120 हर्ट्ज का पैनल मिलता है आईपीएस, और इसका पैनल आईपीएस जो यूज करा हुआ है आज तक किसी भी फोन के अंदर वो वन ऑफ द बेस्ट है। मतलब ऐसा आईपीएस एलसीडी पैनल किसी भी स्मार्टफोन के अंदर आज तक नहीं देखने के लिए मिला। इन्होंने पता नहीं कौन सी क्वालिटी का यूज करा है। और यहाँ पर आपको व्यूइंग एंगल स्ट्रॉन्ग मिलते हैं, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन है फ्रंट और बैक में, पावरफुल फोन है स्नैपड्रैगन 730G के साथ। कैमराज इसके ठीक हैं, लेकिन डायनेमिक रेंज अभी तक अच्छी नहीं करी गई है कंपनी की तरफ से, मैं शुरू से बोलता हुआ आ रहा हूँ और अभी तक नहीं है। और अभी तो इसके अंदर MIUI 12 भी देखने के लिए मिल चुका है। तो यहाँ पर ये स्मार्टफोन भी काफ़ी अमेजिंग है। फ्रंट में आपको जो कैमराज मिलते हैं वो 20 प्लस टू मेगा पिक्सल का है, और यहाँ पर आपको थोड़ा बहुत ओवर एक्सपोज मिल जाएगा, लेकिन अगर आप एचडीआर में शूट करेंगे फोटो को तो यहाँ पर वो भी खत्म हो जाएगा। तो यहाँ पर इसके कैमराज अच्छे हैं, यहाँ पर बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, यहाँ पर आपको ऐड देखने के लिए नहीं मिलते, पोको लॉन्चर जैसी चीज़ें मिलती हैं। पावर अच्छी है इस फोन के अंदर, हैवी टास्क कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर बैटरी की बात करें तो फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड एम एच की जो बैटरी है ये इसमें ना काफ़ी बार ड्रेन इशू देखने के लिए मिला है लोगों को। और यहाँ पर मैं भी अब थोड़ा बहुत फेस करना स्टार्ट कर दिया है, पहले नहीं था लेकिन अभी मेरे को लग रहा है कि ज़्यादा हो रही है बैटरी ड्रेन। और आप इसके रिव्यूज़ भी देख सकते हैं फ्लिपकार्ट वगैरह पर, यहाँ पर बैटरी ड्रेन इशू काफ़ी लोगों को देखने के लिए मिला है। तो यहाँ पर हो सकती है कि आपको थोड़ी बहुत बैटरी में प्रॉब्लम मिले, बाकी ये फ़ोन काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है, one of the best smartphone है। और इसका जो प्राइस है वो सेवेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ है बेस वेरिएंट का, तो आप इस फोन की तरफ भी जा सकते हैं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट और लास्ट स्मार्टफोन की तरफ। तो इसका नाम है realme x2। और काफ़ी सारे लोग बोलेंगे तूने Realme 7 सीरीज का फ़ोन नहीं रखा, तो उसको नेक्स्ट मंथ रखेंगे अगर वो रखने लायक हुआ, क्योंकि आपके भाई का फ़ोन जो है वो डिलीवर होने वाले हैं, शायद आपके भाई को कल मिल जाए, तो उसके बाद हम देखेंगे उसको विदाउट चेक करे हुए मैं नहीं रख सकता लिस्ट में। तो यहाँ पर अभी हमने रियलमी की तरफ से x2 ही रखा है। और ये स्मार्टफोन की बिल्ड काफ़ी अमेजिंग थी, कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 था फ्रंट और बैक में, आपके भाई ने यूज़ करा है मस्त, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर था, सुपर एमोलेड पैनल था, व्यूइंग एंगल्स काफ़ी अच्छे थे, हार्श लाइट में भी टेक्स्ट ईजिली विजिबल होते थे। और यहाँ पर जो इसके अंदर जो बैटरी दी गई थी आपको फोर थाउजेंड एम एच की, वो भी भाई सही थी। मतलब मेरे को कभी कभी लगता है कि काफ़ी बार फोर थाउजेंड एम एच की बैटरी भी काफ़ी अच्छा बैटरी बैकअप दे देती है, उतना फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी भी नहीं दे पाती कभी कभी। तो यहाँ पर इसका बैटरी बैकअप अमेजिंग, यहाँ पर इसके कैमराज लाजवाब थे, बैक वाले 64 मेगापिक्सल का क्वाड कैमरा सेटअप था, बट फ्रंट की बात करें तो फ्रंट में ओवर एक्सपोज देखने के लिए मिलता था और मतलब क्लियरिटी इतनी अच्छी नहीं थी फ्रंट कैमरा की। यहाँ पर 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा सेंसर था। बाकी इसके अंदर आपको 30 वोट की फास्ट चार्जिंग देखने के लिए मिलती थी। स्नैपड्रैगन 730G प्रोसेसर है इस फोन के अंदर। तो अगर आपको ये फोन मिल रहा है तो आप इस फोन की तरफ चले जाइए, क्योंकि Realme 7 Pro से यहाँ पर देखा जाए तो कुछ कम नहीं है। यहाँ पर Realme 7 Pro को आराम से टक्कर दे देगा फोन। यहाँ पर आपको बिल्ड अच्छी मिलती है देखने के लिए, यहाँ पर आपको जो प्रोसेसर है वो भी अच्छा देखने के लिए मिलता है 720G के कंपेरिजन में। तो आप इस फोन की तरफ भी जा सकते हैं realme x2। बाकी आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि आप नंबर वन पे इनमें से कौन से फोन को रखना चाहेंगे। और आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो leave a like, comment section में अपना दुख जाया करना पबजी के लिए, अगर आपने सिर्फ पबजी के लिए फोन बाय करा है। और आपको एक नेक्स्ट वीडियो मिलेगी, उसमें हम बात करेंगे पबजी की दबा कर। सो दैट्स इट गाइस, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था। तो मिलते हैं जल्दी कूल और एक्साइटिंग वीडियो में। जब तक के लिए जॉन मैं guys, do watch your heart, stay tuned with the HFV Unbox guys, bye.